साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ और आज की साखी का शीर्षक है कि जो है जैसा है उसी में खुश रहना सीखो। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, विवेक ने अपनी पत्नी प्रिया से कहा कि आज सब्जी बहुत अच्छी बनी है, मुझे थोड़ी और सब्जी देना। सब्जी कटोरी में डालते हुए प्रिया का हाथ लगने से पीने के पानी का जग ज़मीन पर गिर गया। पानी को सुखाने के लिए प्रिया ने जल्दी से पोछा लगा दिया और विवेक उठकर पीने का पानी लेने के लिए रसोई में चला गया। फ्रिज से पानी की बोतल लेकर आया। प्रिया के मन में ख्याल आया कि अरे, हमारा फ्रिज तो बहुत गंदा था, कितने दिनों से मैं फ्रिज साफ करने का सोच रही थी, लेकिन समय ही नहीं मिलता मुझे इन सारे कामों को करने के लिए। पता नहीं अब विवेक क्या सोच रहे होंगे। खाना ख़त्म करने के बाद जब सोने के लिए अपने कमरे में गई तब प्रिया अपनी जेठानी दिव्या के बारे में सोचने लगी कि दिव्या भाभी कितने अच्छे से सारा घर सजा कर रखती हैं, उनकी रसोई से लेकर बाथरूम तक सब कुछ चमक रहे होते हैं। उनके घर में कभी भी कुछ भी बिखरा हुआ नहीं दिखाई देता और घर पर सप्ताह में एक दो बार दिव्या भाभी पार्टी भी रखती हैं। कल जब प्रिया अपनी जेठानी के घर पर किसी काम से गई थी तो प्रिया ने देखा था कि उसकी जेठानी का फ्रिज एकदम साफ सुथरा था, हर एक चीज़ सलीके के साथ रखी हुई थी। रात को प्रिया विवेक से कहने लगी कि आपको गंदे फ्रिज को देखकर आज बहुत बुरा लगा होगा, आप भी सोच रहे होंगे कि मैं ठीक से साफ सफाई नहीं रखती। तब विवेक ने कहा कि नहीं, मुझे क्यों बुरा लगेगा भला, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो, क्या हुआ? तब प्रिया ने कहा कुछ नहीं, बस ऐसे ही। विवेक ने कहा कि प्रिया मुझे बताओ कि क्या बात है। तब प्रिया ने विवेक से कहा कि देखिए, दिव्या भाभी अपना घर कितना सुंदर सजा कर रखती हैं, उनके घर का एक एक कोना देखने लायक होता है। घर पर कभी भैया के दोस्तों को तो कभी किटी पार्टी करके घर पे कितने मेहमानों को खाने पर बुलाती भी रहती हैं। खाने में भी कितनी तरह की चीज़ें बनाकर रखती हैं और एक मैं हूँ जो सारा दिन काम में लगी रहती हूँ, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों दिव्या भाभी के जितना चाह कर भी मैं अपने घर को संवार कर नहीं रख पाती हूँ। खुद पर मुझे कभी-कभी बहुत गुस्सा भी आता है। तब विवेक ने प्रिया से कहा कि आज मुझे तुम्हारे चिड़चिड़े स्वभाव का कारण पता चल गया है। तुम अपनी तुलना दिव्या भाभी से कर रही हो। जानती हो ना कि उनकी जीवन शैली हम लोगों से कितनी अलग है। उनके दोनों बच्चे जवान हैं, हर एक काम में वो अपनी माँ की मदद करते हैं और ऊपर से भैया भी क्या कम है, वो भी रसोई में हर दूसरे दिन भाभी की मदद करने के लिए खड़े होते हैं। पार्टी की तो छोड़ो, भाभी अपने मायके से उनका नौकर बुलवाकर आधे से ज़्यादा पकवान उसी नौकर से तैयार करवा लेती है। तुम अपनी ओर तो देखो ज़रा, हमारे दोनों बच्चे छोटे हैं और अभी नासमझ हैं। मैं भी इतना व्यस्त रहता हूँ कि तुम्हारी किसी भी काम में मदद नहीं कर पाता हूँ। माँ पिताजी भी तुम पर हर एक छोटी से छोटी बात के लिए निर्भर रहते हैं। कुल मिलाकर इन सभी कामों को करने के लिए तुम्हारे पास केवल दो ही हाथ हैं और भाभी को तो कितने हाथों की मदद मिल जाती है। जानते हो ना कि तुम्हें थायराइड की शिकायत है, थोड़ा सा काम करके तुम थक जाती हो। घर में सबके लिए सुबह से खाना बनाने से लेकर कपड़े, सफाई, बच्चों की पढ़ाई, बाजार के काम सब करने के बाद मैं तुमसे इस बात की उम्मीद नहीं रखता कि तुम घर को दिव्या भाभी या किसी और की तरह सजा कर रखो। हमारा घर साफ सुथरा और दिल को सुकून देता है, बस मुझे और कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए। जब रात को हम सब लोग मिलकर बैठकर खाना खाते हैं, मुझे दिल से बहुत खुशी महसूस होती है। बच्चे कभी तुम्हारे साथ तो कभी दादा दादी के साथ खेलने में अपना समय बिताते हैं। ये देखकर मेरे मन को तसल्ली मिलती है। आपस में सबका प्यार बना रहे, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए। दिव्या भाभी की बात करो तो उनके बच्चे अब बड़े हो चुके हैं, सब अपने अपने कमरों में अपना अपना फ़ोन पकड़कर अलग अलग बैठे रहते हैं। किसी के पास दिल की बात करने के लिए फुर्सत ही नहीं है। घर का बिखरा रहना तो दूर की बात है, छोटी सी चीज़ भी इधर से उधर नहीं होती। खैर छोड़ो इन सभी बातों को, मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है। तुम बेकार में ही इतना सोचती हो प्रिया, तुम्हारी समस्या तुम्हारे दिमाग में है, तुम सोचती बहुत हो। और मेरी मोहित भैया के मुकाबले में शायद आधा वेतन है, लेकिन तुम्हें कभी भी इस बात से कोई गिला शिकवा नहीं रहा, तो भला फिर मुझे तुमसे कोई शिकायत कैसे हो सकती है। तुम जितना इस घर परिवार के लिए करती हो, मेरे लिए वो ही बहुत बड़ी बात है। और आज ये तुम खुद की दिव्या भाभी के साथ तुलना करने में लगी हुई हो ना, तो मेरी बात ध्यान से सुनो। तुम किसी और के साथ भी तुलना अगर करोगी तो तुम्हें निराशा ही हाथ लगेगी। जो दूसरों के पास है वो ज़रूरी नहीं कि हमारे पास भी हो। इसलिए जो है जैसा है उसी में खुश रहना सीखो। किसी से मुकाबला करने की कोई ज़रूरत नहीं। खुद ही अपने मन को समझाने की कोशिश करना। तुम ज़्यादा सोचो नहीं, अब आराम करो। उस रात प्रिया बहुत ही हल्का महसूस कर रही थी। कभी बच्चों की तरह अपनों से ज़्यादा दूसरों की ओर देखकर खुद को छोटा समझने लगती थी। शायद इसी कारण प्रिया नकारात्मक भावना महसूस किया करती थी। हीन भावना के बोझ तले दबी जा रही थी, लेकिन आज उसके दिल से एक बोझ हट गया था। वो सोच रही थी कि अपने तकिए पर सुकून की नींद से ही सच्चे सुख की प्राप्ति होती है। साध संगत जी, एक साधारण सी बात है कि खुश रहने के लिए तो बहुत से विकल्प होते हैं, लेकिन किसी दूसरे से ज़्यादा खुश रहने का कोई विकल्प नहीं होता। ये तो केवल मन की एक धारणा है। अनेक घरों में हमारे घर की तुलना में कहीं अधिक सुख सुविधा के साधन मौजूद हैं, लेकिन अपना छोटा सा घर उस महल से भी कहीं ज़्यादा अच्छा है जहां हमें सुख शांति और चैन की नींद नसीब होती है। केवल हमें मानसिकता ही तो बदलनी है, शिकायत नहीं, शुक्राना करने की आदत हमारे अंदर होनी चाहिए। सुख और दुख मन की ही तो सोच है, दूसरों को नहीं, अपितु स्वयं को समझने और समझाने की कोशिश हमें करनी चाहिए। इसलिए जो भी है, जितना भी है, हमारे लिए बहुत है, बस इतनी सी बात है। मैं उम्मीद करूंगी कि आज की ये साखी आपको पसंद आई होगी। अगर साखी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी एक बहुत ही खूबसूरत साखी के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.